हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Medstudclass में। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको एक बहुत ही कॉमन और बहुत ही फेमस पेन किलर के बारे में, जिसका नाम है नाइस। जी हाँ दोस्तों, आपने यूज़ किया होगा या तो आपने किसी को यूज़ करते हुए भी देखा होगा और डॉक्टर भी काफ़ी प्रिस्क्राइब करते हैं। तो आज इसके बारे में कुछ खास चीज़ें मैं बताऊंगा जो कि आपको बहुत हेल्प करेंगे। दोस्तों, इसको बनाया है रेड्डीज़ में, डॉक्टर रेड्डीज़ कंपनी ने। ये हैदराबाद बेस्ड कंपनी है, काफ़ी फेमस कंपनी है, एथिकल कंपनी है। दोस्तों, ये आपको मिल जाती है नाइन्टी रुपीज़ में, आपको इतने टैबलेट्स मिल जाते हैं जो कि पंद्रह टैबलेट्स होती है इसके अंदर। तो दोस्तों, नाइस जो होता है ये काफ़ी कॉमनली प्रिस्क्राइब किया जाता है, स्पेशली दर्द के लिए। जैसे कि आपको दर्द होता है जोड़ों का दर्द, या आपको पीठ का दर्द होता है, या आपके दांत का दर्द होता है, या हेडेक होता है, तो भी ये काफ़ी हेल्पफुल होता है। यानी ये काफ़ी सीवियर पेन के लिए यूज़ किया जाता है। लेकिन ध्यान रखिए दोस्तों कि जो भी चीज़ अच्छी से अच्छे से अच्छे काम करती हो, बहुत अच्छे रिजल्ट्स देती हो, तो उसके साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं जो कि आपको जानना है। दोस्तों, नाइस जो कंटेंट है इसका nimesulide, nimesulide जो होता है एक एनसेड होता है, यानी नॉन स्टेरॉइडल एंटी इन्फ्लेमेटरी। ये जैसे आइबुप्रोफेन होता है वैसे ही होता है, लेकिन इसका जो साइड इफ़ेक्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको जानना है। इसको खाने के बाद ही लें, खाने से पहले ना लें। और इसका जो साइड इफ़ेक्ट होता है, कभी-कभी किडनी डैमेज कर सकता है या तो ब्लीडिंग डिसऑर्डर कर सकता है। तो इसीलिए इसकी मात्रा जो होती है इसे कम से कम यूज़ करें, ज़्यादा यूज़ ना करें। ये बच्चों में नहीं दिया जाता है, तो इसीलिए प्लीज़ अवॉइड करें। और बड़ों में भी देखकर जिसे ब्लीडिंग डिसऑर्डर होती है वहाँ पर ये ना इस्तेमाल करें तो बेहतर रहेगा। ये खाने के बाद लेने से क्या होगा, आपको एसिडिटी नहीं होगी। अगर खाने से पहले लेते हो तो बहुत बुरी एसिडिटी होगी। ओके, और इसके साथ साथ आपको पैंटोप्राजोल या कोई भी एसिडिटी की दवाई दी जा सकती है। लेकिन इम्पॉर्टेंट इसमें यह है कि आपको ये यूज़ तभी करना है जब आपके डॉक्टर बताते हैं, या तो आपको ब्लीडिंग डिसऑर्डर ना हो और पेन बहुत सीवियर हो, तभी ये हेल्पफुल होगा। ये दिन में दो ले सकते हैं बस, अगर एक लो तो काफ़ी होगा। और ये काफ़ी सारे कंट्रीज़, डेवलप्ड कंट्रीज़ में बैन किया गया है, इसका इस्तेमाल नहीं किया जाता है। और ये जो है बहुत ही बढ़िया पेन किलर है। ओके।